नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम Kuldeep K Gupta है। आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि tropical कंपनी के emboz के बारे में। किसान भाइयों, emboz का उपयोग कौन-कौन सी फसलों में तथा कौन-कौन से कीड़ों में इसका उपयोग किया जाता है उसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगा तथा इसका टेक्निकल नाम क्या है उसके बारे में बताऊंगा तथा इसका उपयोग यानी कि डोज इसके बारे में आज आप आपको बताऊंगा तथा कुछ महत्वपूर्ण बातें और सावधानियां आपको बताऊंगा। अब तक जिन किसान भाइयों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लेवें और पास में रहे बेल आइकन बटन को भी ज़रूर दबाएं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं इसके उपयोग की। किसान भाइयों, इसका उपयोग मुख्य रूप से चना, कपास, सोयाबीन, मूंग, उड़द, टमाटर, मिर्च, फूलगोभी, पत्ता गोभी, लौकी, खीरा, मटर आदि फसलों पर कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसका उपयोग सभी प्रकार के सब्जी वर्गीय फसलों के लिए भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं इसके टेक्निकल नाम की। तो टेक्निकल नेम रहता है इसमें Emamectin benzoate, जो कि पाँच परसेंट एस जी फॉर्म में रहता है। यह इल्लियों के कंट्रोल के लिए बहुत ही कारगर साबित होता है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं इसके डोज की। इसमें दस ग्राम प्रति टंकी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इसका प्रति एकड़ अस्सी से सौ ग्राम आप इसका उपयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं इसमें महत्वपूर्ण बातें। यह बोलवर्म, केटरपीलर, फल छेदक, तना छेदक, तम्बाकू इल्ली, डायमंड बैकमोथ, गुलाबी सुंडी, यह सभी प्रकार के इल्लियों को कंट्रोल करता है। इसका इस्तेमाल आप सिलिकॉन चिपको के साथ करेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट प्राप्त होता है। किसान भाइयों, यदि आप कोई भी कीटनाशक दवाई का स्प्रे कर रहे हैं तो खेत में नमी होना बहुत ही ज़रूरी रहता है, जिससे बहुत अच्छी रिजल्ट मिलने की संभावना रहता है। किसान भाइयों, इल्लियों पर इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है और काफ़ी लंबे समय तक यह असरदार रहता है। किसान भाइयों, आप Emamectin benzoate के साथ आप फंजीसाइड का भी उपयोग कर सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं पहुंचता है। ठीक है किसान भाइयों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।